प्राइम मिनिस्टर अफ इंडिया, यूर एक्सलेंसी, यू हैव दे फ्लोग। Friends, आज मैं आपके बीच उस भूमी का प्रतिनिदित्व कर रहा हूँ, जिस भूमी ने हजारों वर्ष पहले ये मंत्र दिया था। समगच्छ द्वम, समद्वत्वम, समव मानसी जानतां। आज ये कीशवी सदी में ये मंत्र और ज्यादा महत्वपुन हो गया है, प्रासंगिक हो गया है। समगच्छ द्वम यानि सभी साथ मिलकर चले। समबद्वम यानि सभी मिल जुलकर आपस में समवाद करे। और समव मनानसी जानतां यानि सभी के मन भी आपस में मिले रहे। प्रेंट्स जब मैं पहली बार क्लाइमेट समीक में पैरिस आया था, तब मेरा ये इरादा नहीं था कि दुनिया में हो रहे अनेक वाइदों में एक वाइदा अपना भी जोड़ दो। मैं पूरी मानवता के लिए एक चिंता के साथ आया था। मैं उस संस्कृती के प्रतिनिदी के रूप में आया था जिसने सर्वे भवन्तु सुखी नह अर्थात सभी सुखी रहे का संदेश दिया है। इसलिए मेरे लिए फेरिस में हुआ आयोजन एक समीट नहीं सेंटिमेंट था एक कमिटमेंट था। और भारत वो वाइदे विश्व से नहीं कर रहा था बलकि वो वाइदे सवा सो करोड भारत वासी अपने आप से कर रहे थे। और मुझे खुसी है कि भारत जैसा विकास चिल देश जो करोडों लोगों को गरिबी से बहार निकालने में जुटा है। जो करोडों लोगों की ईज अब लिविंग पर रात दिन काम कर रहा है। आज विश्व की आबादिका 17 परसंट होने के बावजूद जिसकी एमिशन्स में रिस्पोंसिमिलिटी सिर्फ 5 परसंट रही है। उस भारत ने अपना कर्तव ये पूरा करके दिखाने में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ी है। आज पुरा विश्व मानता है कि भारत एक मात्र बड़ी अर्थे बवस्ता है जिसने पैरिस कमिट्मेंट पर लेटर एंड स्पिरिट में डिलिवर किया है। हम संकल पबद होकर हर संभव एफ़र्स कर रहे हैं, परिश्रम कर रहे हैं और परिणाम लाकर दिखा रहे हैं। फ्रेंट्स आज जब मैं आपके बीच आया हूँ तो भारत के ट्रैक रिकॉर्ड को भी लेकर के आया। मेरी बातें सिर्फ शब्द नहीं हैं, ये भावी पिडी के उजवल भविश्य का जयगोश है। आज भारत इंस्टॉल रिन्यूवल एनर्जी कैपसिटी में विश्व में चोथे नंबर पर है। बीते साथ वर्षों में भारत की नौन फोसिल फ्यूल एनर्जी में 25 परसंट से ज़्यादा की व्रत्धी हुई है। और अब यह हमारे एनर्जी मिस्ट का 40 परसंट पहुच गया है। फ्रेंट्स विश्व की पूरी आबादी से भी अधीक यात्री भारतियर रेल से हर वर्ष यात्रा करते हैं। इस विशाल रेलवेश सिस्टिम ने अपने आपको 2030 तक नेट जीरो बनाने का लक्ष रखा है। अकेली इस पहल से सालाना 60 मिलियन टन एमिशन की कमी होगी। इसी प्रकार हमारे विशाल LED बल्क अभियान से सालाना 40 मिलियन टन एमिशन कम हो रहा है। आज भारत द्रड़ इच्छा सकते के साथ ऐसे कई सारे इनिशेटिवस पर तेजी से काम कर रहा है। इसके साथ ही भारत ने अंतराष्ट्य स्तर पर दुनिया का सहयोग करने के लिए इंस्टिटूशनल सॉल्यूशन भी दिये हैं। सोलर पावर में एक क्रांतिकारी कदम के रूप में हमने इंटरनेशनल सोलर अलाइंस की पहल की। क्लाइमेट एडप्शन के लिए हमने कॉलिशन फर डिजास्ट और रेजिलिएंस इंफ्रासेक्टर का निर्मान किया है। ये करोडों जिन्दिगियों को बचाने के लिए एक सम्वेदन सील और महत्वपूर्ण पहल है। प्रेंट्स मैं एक और महत्वपूर्ण विशय है पर आप सभी का ध्यान के इंदित करना चाहता हूं। आज विश्व मान रहा है कि क्लाइमेट चेंज में लाइफ स्टाइल की एक बहुत बड़ी भूमिका है। मैं आज आपके सामने एक वन वर्ड वन वर्ड मूमेंट का प्रस्ताव रखता हूं। वन वर्ड एक शब्द क्लाइमेट के संदर में वन वर्ड एक विश्व का मुल आधार बन सकता है, अधिश्वान बन सकता है। यह यह शब्द है, LIFE यानि आज जरूरत है कि हम सभी लोग एक साथ आकर कलेक्टिव पार्टिसीपेशन के साथ लाइफ स्टाईल पॉर एनवार्मेंड यानि लाइफ को एक अभ्यान की तरह आगे बढ़ाएं। ये environmental conscious lifestyle का एक mass movement बन सकता है आज आवर सकता है mindless और destructive consumption के बजाए mindful और deliberate utilization की ये movement एक साथ मिलकर ऐसे लक्ष तैक कर सकता है जो diverse area जैसे fishing, agriculture, wellness, dietary choices, housing, packaging, hospitality, tourism, clothing, fashion, water management और energy जैसे annex sectors में एक क्रांती कारी बढ़लाव ला सकता है ये ऐसे विशह है जहां हम मैंसे प्रतेक को हर रोज conscious choice करनी होगी पूरी दुनिया में करोडों अर्वों लोगों के हर रोज की ये choices climate change के खिलाब लडाई को हर दिन billion steps आगे ले जाएगी और मैं इस आर्थिक आधार पर वैज्यानिक आधार पर बीती शताब्दी के अनुभवों के आधार पर हर कसोटी पर खड़ा उतरने का movement बानता हूँ स्वत से समस्ति का यही रास्ता है अहम से वयम के कल्यार का यही रास्ता है फ्रेंट्स कलाइमेट चेंज पर इस वैज्श्विक मंथन के बीच मैं भारत की और से इस चुनावती से निपटने के लिए पांच अम्रित तत्वा रखना चाहता हूँ पंचाम्रत की सोगात देना चाहता हूँ पहला भारत ट्वेंटी थर्टी तक अपनी नॉन फोसिल एनर्जी केपसिटी को फाइव हंड्रेड गीगावर्ट तक पहुंचाएगा दूसरा भारत ट्वेंटी थर्टी तक अपनी फिप्टी परसेंट एनर्जी रिक्वार्मेंट्स रिन्यूबल एनर्जी से पूरी करेगा तीसरा भारत अपसे लगकर ट्वेंटी थर्टी तक के कूल प्रोजेक्टेड कार्मन एमिशन में एक बिलियन टन की कमी करेगा चौथा, 2030 तक भारत अपनी अर्थे ववस्ता की कार्बन इंटेंसिटी को 45% से भी कम करेगा और पांचवा, वर्ष 2070 तक भारत नेट जीरो का लग्ष हासिल करेगा ये पंचामरत क्लाइमेट एक्षन में भारत का एक अबुत्पुर्व योगदान होंगे फ्रेंड्स, ये सच्चाई हम सभी जानते हैं कि क्लाइमेट फाइनांस को लेकर आज तक किये गए वाइदे, खोखले ही साबित हुए है जब हम सभी क्लाइमेट एक्षन पर अपने एंबिशन बढ़ा रहे हैं तब क्लाइमेट फाइनांस पर विश्व के एंबिशन वहीं नहीं रह सकते हैं जो पैरिस एग्रिमेंट के समय थे आज जब भारत ने एक नए कमिट्मेंट और एक नई उर्जा के साथ आगे बढ़ने का संक्यल पर लिया है तो ऐसे समय में क्लाइमेट फाइनांस और लो कॉस्ट क्लाइमेट टेक्नोलोजी का ट्रांसफर और महत्वपुन हो जाता है भारत की अपेक्षा है कि विक्सित देश जल्द से जल्द वन ट्रिलियन डालर का क्लाइमेट फाइनांस उपलब्द कराएं आज आवशकता है कि जैसे हम climate mitigation में हुई प्रगती को track करते हैं वैसे ही हम climate finance को भी track करें उचीत नियाय तो ये होगा कि जो देश climate finance पर किये अपने वादों पर खरें नहीं उतरें उन पर दबावद बढ़ें Friends, आज भारत climate के विशे पर बहुती साहस और बड़ी महत्वक कांचा के साथ आगे बढ़ रहा है भारत अन्य सभी विकाचिल देशों की पीड़ा भी समझता है उन्हें साजा करता है और उनकी अपिक्षाओं की अभीव्यक्ति भी निरंतर करता रहेगा कई विकाचिल देशों के लिए climate change उनके अस्तित्व पर मंड़ा रहा है एक बड़ा संकट है हमें दुनिया को बचाने के लिए आज बड़े कढ़म उठाने ही होंगे यही समय की मांग है और यही इस फोरम की प्रासंग जिक्ता भी सिद्ध करेगा मुझे विस्वात है कि ग्लासगों में लिये गए निर्णाय हमारी भावी पीडियों का भविशे बचाएंगे और सुरक्षित और सम्रद्ध जीवन का उभार देंगे अधिक जी मैंने समय अधिक लिया आपसे मैं छबा चाहता हूँ लेकिन विकांस चिल देशों की आवाज उठाना ये मैं अपना करता में मानता हूँ इसलिए मैंने उस पर भी बल दिया है मैं फिर एक बार आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ